Zimbabwe ने गुरुवार को रोमांचक टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 मैच में पाकिस्तान को एक रन से हरा दिया। Zimbabwe ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी Zimbabwe की टीम ने आठ विकेट के नुकसान पर 130 रन बनाए। शान मसूद ने 38 गेंदों में 44 रन बनाए, लेकिन पाकिस्तान अंत में हार गया क्योंकि वे मैच की आखिरी गेंद पर जीत के लिए आवश्यक तीन रन बनाने में नाकाम रहे। सिकंदर रजा सिर्फ 25 रन देकर तीन विकेट लेकर Zimbabwe के सबसे सफल गेंदबाज रहे। इस बीच ब्रैड इवांस ने 25 रन देकर दो विकेट लिए। पेर्थ ऑस्ट्रेलिया में विकेट एक गेंदबाजी पिच की तरह दिखता है, लेकिन पाकिस्तानी गेंदबाजों ने अंत में 130 रनों का बचाव नहीं किया। रन चेज में बाबर और रिजवान दोनों एक बार फिर बहुत जल्दी आउट हो गए। टी ट्वेंटी विश्व कप के सेमीफाइनल में पहुंचने की पाकिस्तान की उम्मीदें लगातार दूसरी गेंद पर हार के बाद भारी पड़ती हैं। पेर्थ में बाबर आजम की टीम Zimbabwe से एक रन से हार गई और 131 रन के लक्ष्य का पीछा करने में नाकाम रही। पिछले गेम में पाकिस्तान भारत से हार गया था। Zimbabwe ने पेर्थ में पाकिस्तान पर एक रन से रोमांचक जीत के साथ दूसरे टी ट्वेंटी विश्व कप को परेशान किया और अपने विरोधियों को सीधे दूसरी गेंद पर हार का सामना करना पड़ा और सेमीफाइनल में पहुंचने की उनकी उम्मीदों को एक धागे से लटका दिया। Zimbabwe की जीत टी ट्वेंटी विश्व कप के पहले दौर के बाहर उनकी पहली जीत थी। Ian Bishop, Virender Sehwag, Shahid Afridi, Jofra Archer, Sam Billings, Peter Miller, Brad Hogg और अन्य जैसे कई क्रिकेटरों ने पाकिस्तान पर Zimbabwe की जीत की प्रशंसा की थी। Zimbabwe पर हार के बाद बाबर आजम ने कहा, हमने पहले छह ओवरों में अच्छी गेंदबाजी नहीं की, हम नई गेंद के साथ निशान तक नहीं थे। लेकिन फिर हमने वापसी की और उन्हें 130 पर रोक दिया। लेकिन बल्लेबाजी में हम गिर गए। मेरे और रिजवान के बाद शान और शादाब के बीच साझेदारी हुई, लेकिन शादाब के आउट होने के बाद एक के बाद एक विकेटों ने हम पर दबाव बनाया। हम अपनी बल्लेबाजी के पतन के कारण हार गए। बाबर की अगुवाई वाला पाकिस्तान वर्तमान में अंक तालिका में पांचवें स्थान पर है और यहां से कोई स्लिप अप नहीं कर सकता। पाकिस्तान का अगला मैच 30 अक्टूबर को डच टीम के खिलाफ है। पाकिस्तान के सेमीफाइनल में पहुंचने की उम्मीद बहुत कम है। पाकिस्तान को आने वाले मैच नीदरलैंड, दक्षिण अफ्रीका और बांग्लादेश के खिलाफ जीतना है।
पाकिस्तान को भी इन मैचों को बड़े अंतर से जीतना है ताकि रन रेट ऊंचा हो जाए और फिर भी क्वालिफाइंग बहुत कम हो। पाकिस्तान का सेमीफाइनल में पहुंचना भी अन्य टीमों के जीतने और हारने के संयोजन पर निर्भर करता है। पाकिस्तान टीम के लिए सर्वश्रेष्ठ की उम्मीद करते हैं।